Hey YouTube family, welcome back to the channel guys. कैसे हैं दोस्तों आप लोग? होप करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज आए हुए हैं Shaurya Honda शोरूम के जितने भी डिटेल्स हैं और Contact number वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा दोस्तों। तो गाइस आज आपके लेके आए हैं All New 2022 की X Blade जो कि आपके सामने प्रेजेंट है All New ब्लू कलर में गाइस। तो गाइस इसका जो ऑफिशियल नेम है वो है matte marble blue metallic guys, जो कि आपके सामने प्रेजेंट है 2022 वेरिएंट। तो इसका हमने ऑलरेडी Red Colour का वीडियो बना चुका है हमारे चैनल पे, वो अपलोडेड है गाइस। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में लिंक आ रहा होगा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक शेयर कर दूंगा, आप जाके वो कलर ज़रूर देखें, आपको वो कलर भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। तो गाइस आज इस वीडियो में बात करेंगे इसके All New अपडेट्स और चेंजेस के बारे में। अगर आप सोच रहे हैं कि X Blade 160 लेने के लिए, तो एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेना, आपकी जो भी डाउट होगी ये बाइक को लेके वो हम क्लियर कर देंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको इसका एक्स Showroom Price और On-Road Price भी बता दूंगा कि हमारे सिटी में इसका On-Road Price क्या चल रहा है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं रिव्यू। तो सबसे पहले मैं आपको इसका फ्रंट लुक दिखा देता हूं। तो फ्रंट लुक कुछ भी चेंजेस नहीं हुए हैं, वही आपको सेम लुक देखने के लिए मिलेगा। आपको ब्लैक कलर का वाइज़र मिल जाएगा देखने के लिए, और इसमें कंपनी आपको एलईडी हेडलाइट और डीआरएल्स कंपनी प्रोवाइड कर देती है। तो जब गाड़ी ऑन होगी तब आपके हेडलाइट सेटअप जल जाएंगे, लेकिन सिर्फ की ऑन करने से सिर्फ आपका डीआरएल ही ऑन होगा गाइस। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट लगाने का प्लेसमेंट, दो इंडिकेटर्स आपको मिल जाएंगे जो कि आपको बल्ब में मिलेंगे, क्लियर लेंस इंडिकेटर्स मिल जाएंगे गाइस। अगर इसमें आपको एडिशनल स्विच मिलता है आपका हज़ार लाइट का, जैसे कि आप देख सकते हो कंपनी आपको चारों इंडिकेटर जलाने के लिए आ, स्विच दे देती है, हज़ार लाइट का ऑप्शन आपको कंपनी प्रोवाइड कर देती है। लुक आप देख सकते हो, लुक आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगा। नीचे में अगर बात करोगे तो यहाँ पर आपको इसका मडगार्ड मिलेगा जो आपको आगे में मेटेलिक ब्लू में मिल जाएगा, पीछे में आपको मैट ब्लैक में इसका फिनिशिंग दिख जाएगा। सिंगल चैनल ABS कंपनी आपको प्रोवाइड कर देगी। यहाँ पर आपको कैलिबर्स मिल जाएंगे, डिस्क मिल जाएगा, ABS सेंसर कंपनी आपको प्रोवाइड कर देगी, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। टायर साइज़ के बारे में बात कर ले तो फ्रंट टायर साइज़ आपको 80 बाई 100 का मिल जाता है, 17 इंच के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको डुअल पिस्टन मिल जाता है, डिस्क साइज आपको मिल जाता है फ्रंट का गाइस 276 mm का। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन कंपनी आपको प्रोवाइड कर देती है, दो रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं राइट टू लेफ्ट गाइस, और लुक आप देख ही सकते हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो टैंक में आपको सबसे पहले होंडा की ब्रांडिंग मिल जाएगी 3D लोगो में, वो भी आपको सिल्वर कलर में देखने के लिए मिलेगी, क्रोम का वर्क। और यहाँ पर आप देखोगे तो X Blade लिखा हुआ मिल जाएगा, टैंक एक्सटेंड किया हुआ मिलेगा आपको, जो लुक वाइज आपको बहुत ज़्यादा बल्कि और एग्रेसिव जैसा दिखेगा। टैंक कैपेसिटी आपको 12 लीटर की मिल जाएगी दोस्तों, 12 लीटर की कैपेसिटी आपको कंपनी प्रोवाइड कर देगी। यहाँ पर आपको कार्बन फाइबर का फिनिश मिलेगा, बट वो कार्बन फाइबर नहीं है, बस उसका फिनिश आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है। यहाँ पर आपको आपका टैंक गार्ड बोल सकते हो, उसमें आपका हेल्प करेगा ग्रिपिंग में। और यहाँ पर सब फाइबर का वर्क हुआ हुआ है गाइस। यहाँ पर आपको सिर्फ 160 का बैजिंग सिर्फ इस जगह में मिलेगा, बाकी कहीं पर भी 160 लिखा हुआ आपको कंपनी प्रोवाइड नहीं करती है दोस्तों। यहाँ पर ही आपको मिलेगा दोनों साइड, जैसे कि आप लोग देख सकते हो।
बात करें इसके रेयर लुक के बारे में तो यहाँ पर आपको ग्रे कलर का वर्क दिख जाएगा, जो गाड़ी को और ज़्यादा अट्रैक्टिव कर रहा है। ब्लू ग्रे का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। स्प्लिट में आपको दो ग्रैबरल्स मिल जाएंगे देखने के लिए बॉडी कलर में। और यहाँ पर आपको कंपनी सिंगल सीट प्रोवाइड कर रही है गाइस। सीट हाइट आपको मिल जाती है 795 mm की, तो शॉर्ट राइडर के लिए इजी टू राइड हो जाएगा गाइस। तो आपको मैं इधर से एक बार दिखा देता हूँ। और यहाँ पर आप बात करें तो एलईडी टेल लैम्प मिलता है जो कि आपको टी शेप में मिलेगा। यहाँ पर आपको होंडा की ब्रांडिंग मिल जाएगी, दो इंडिकेटर्स मिल जाएंगे, एक रिफ्लेक्टर, यहाँ नंबर प्लेट लगाने का प्लेसमेंट मिल जाएगा। और यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे इस जगह पे तो यहाँ पर आपको टायर हगर मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। टायर साइज के बारे में बात कर ले, डिस्क के बारे में बात कर ले गाइस, तो ये डुअल डिस्क में प्रेजेंट है गाइस। तो रेयर डिस्क आपको मिल जाता है 220 mm का, टायर साइज मिल जाता है 130 बाई 70 या 17 इंच के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं गाइस, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर आपको पीछे में रेयर में आपको single piston caliper company provide कर देती है। यहाँ पर आपको हाइड्रोलिक मोनोशॉक मिल जाता है रेयर सस्पेंशन गाइस, जो कि आपको रेड स्प्रिंग के साथ मिलता है। यहाँ पर आप Exhaust देख सकते हो, Exhaust आपको डुअल बैरल Exhaust मिलता है जिसमें क्रोम का वर्क हुआ हुआ है, मतलब कवर लगा हुआ है। यहाँ पर आपको फुटरेस्ट मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको कंपनी किक भी प्रोवाइड कर देगी गाइस। तो इस येस गाइस, इसमें आपको 160 सेगमेंट में कंपनी किक भी प्रोवाइड कर दे रही है, तो ये एक बहुत ही अच्छा प्लस पॉइंट मिलता है इसमें गाइस। और बात करें इसके ऑल ओवर लुक्स और डिज़ाइन के बारे में तो वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। फुल एग्रेसिव में आपको बाइक कंपनी प्रोवाइड कर रही है। नंबर्स ऑफ गियर्स पूछ लें गाइस तो नंबर्स ऑफ गियर्स आपको 5 मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको कट ऑफ सेंसर मिल जाता है, वो जो कि आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी डोनेट कर देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं स्टैंड डाउन किया हुआ है तो उसमें वो शोइंग कर दे रहा है। और इंजन, आप इंजन के बारे में बात कर लेते हैं गाइस, तो सबसे पहले बता दूं कि 4 स्ट्रोक है, सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड है, मैक्सिमम पी एस 13.67 BHP है, मैक्सिमम टॉर्क 14.7 NM है, जो कि आपको 5500 RPM में कंपनी प्रोवाइड करता है। BS6 है गाइस, यहाँ पर आप कैलेटिक कन्वर्टर देख सकते हैं। नीचे में आपको इंजन काउल मिल जाएगा जो कि आपको फाइबर में मिलेगा गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो। यहाँ पर भी ग्रे का वर्क हुआ हुआ है तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, फाइबर की क्वालिटी मिलती है गाइस यहाँ पर। तो ये तो बात हो गई फ्रंट रेयर और इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में गाइज। अब बात कर लेते हैं इसके न्यू चेंजेस जो कि है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर गाइज। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको ऑन करके दिखा देते हैं। तो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको फुल्ली डिजिटल में कंपनी प्रोवाइड करती है दोस्तों। तो जैसे ही आप ऑन करोगे तो यहाँ पर आपको रिफ्ट करता हुआ आरपीएम मीटर दिख जाएगा, गियर इंडिकेटर्स मिल जाएंगे देखने के लिए, होंडा का लोगो मिल जाएगा आपको, यहाँ पर टाइम मिल जाएगा, low fuel indicator company provide कर देगी, यहाँ पर आपको किलोमीटर मिल जाएगा। नंबर्स ऑफ ट्रिप्स आपको 2 मिलते हैं जो कि यहाँ पर आपके दो बटन्स दिए हुए हैं, इससे ये कंट्रोल होते हैं दोस्तों। और यहाँ पर आपको एबीएस लाइट मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड स्टैंड सेंसर मिल जाएगा, होंडा का होंडा का लोगो मिल जाएगा, कंपनी आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर देगी। बात करें स्विचेस के बारे में गाइस, तो यहाँ पर आपको पासिंग लाइट मिल जाएगा और यहाँ पर आपका लो बीम हाई बीम हो गया, इंडिकेटर्स हो गए और ये हॉर्न हो गया। हॉर्न कंपनी आपको डिसेंट सा कंपनी प्रोवाइड कर रही है। तो हॉर्न जो प्लेसमेंट है वो गाइस यहाँ पर है, यहाँ पर आपको दो हॉर्न दिख जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर कंपनी आपको किल स्विच प्रोवाइड कर दे रही है और यहाँ पर आपको एडिशनल हज़ार लाइट का स्विच और नीचे आपको सेल्फ। और जैसा कि मैंने कहा था कंपनी आपको इसमें किक भी प्रोवाइड करती है। तो आपको थोड़ी देर में इसका Exhaust नोट भी सुना देते हैं दोस्तों कि इसका Exhaust नोट कैसा है। सबसे पहले मैं बता देता हूँ गाड़ी का जो वेट है वो है 144 केजीज़ का। गाड़ी का लेंथ आपको मिल जाता है 2013 mm का। गाड़ी का वाइडनेस आपको मिल जाता है 786 mm की। गाड़ी की हाइट आपको मिल जाती है 1115 mm का। गाड़ी का व्हील बेस आपको मिल जाता है 1347 mm का। ग्राउंड स्पेस कंपनी आपको प्रोवाइड कर देती है 160 mm का गाइस। और सीट हाइट मैंने जैसा आपको बताया था 795 mm की कंपनी आपको सीट हाइट भी प्रोवाइड कर देती है दोस्तों। अब आपको दिखा देते हैं इसका Exhaust नोट। तो सबसे पहले गाड़ी को कर लेते हैं न्यूट्रल। तो गाड़ी यहाँ पर न्यूट्रल हो चुकी है दोस्तों और जाते हैं पीछे और इसको ऑन करते हैं। तो गाइस फ्यूल थोड़ी कम है तो होपफुली हो सकता है कि गाड़ी स्टार्ट ना हो, पर ट्राई करते हैं। तो गाड़ी स्टार्ट हो गई है और जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही रिफाइंड और क्लियर आवाज़ है, आपको कोई भी इरिटेशन नहीं होगी चलाने में। और जैसे मैंने कहा था गाड़ी ऑन करते ही इसके LED headlight setup on हो जाता है। तो इसका आप थ्रोइंग देख सकते हो, थ्रो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आपको नाइट में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपकी विजिबिलिटी अच्छी रहेगी दोस्तों। तो गाइज अब बात कर लेते हैं इसके लास्ट पॉइंट के बारे में जो कि है इसका प्राइस गाइज। तो गाइज इसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है one lakh nineteen thousand one hundred fifty seven और जो इसका On-Road Price है हमारे सिटी में वो है वन लाख फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास गाइज। आपकी सिटी में जो भी इसका On-Road Price चल रहा होगा मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो गाइज होपफुली आपकी जो भी डाउट होंगे इस बाइक को लेके वो क्लियर हो गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको यूजफुल लगा तो एक लाइक एक कमेंट जरूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए बाय एंड टेक केयर।